वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services। दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं important days की सीरीज़ में फरवरी महीने के महत्वपूर्ण दिवस। कुछ जनवरी के दिवस देखेंगे, उसके बाद फरवरी महीने के महत्वपूर्ण दिवस देखेंगे। पूरे एक साल की ये सीरीज़ चल रही है जिसमें हम इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे। अभी हमने सबसे पहले important days स्टार्ट किए हैं, पूरे एक साल के महत्वपूर्ण दिवस यहाँ पर हम पढ़ेंगे, जो कि आपके अपकमिंग सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे आप बीडीओ की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बीईओ की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप uppsc की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप कोई भी स्टेट पीसीएस देने वाले हो, या फिर आप यूपी ट्रिपल एस सी के तहत होने वाला कोई भी एग्ज़ाम देने वाले हो, जैसे कि जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम है अभी, ठीक है। तो आपके सारे एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। रेलवे में, बैंक में, एसएससी में, सब में आपके महत्वपूर्ण दिवस पूछे ही जाते हैं। तो आप पूरा वीडियो आराम से देखें, ध्यान से देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो प्रीवियस जो पार्ट्स आए हैं, तीन पार्ट आ चुके हैं, जिसमें अभी तक हमने देखा है मार्च महीने के महत्वपूर्ण दिवस, उसके बाद हमने देखा था अप्रैल के, फिर मई के देखे थे, और ये पूरे हम एक साल के देख रहे हैं। और फिर आगे आपके जैसे जैसे महीने होंगे, जैसे अभी जून चल रहा है तो जून के भी देख लेंगे, तो पूरे आपके चलते जाएँगे। और प्रीवियस, अ, मतलब पिछला भी हम पढ़ते जा रहे हैं, साथ साथ जो आगे का आएगा वो तो पढ़ ही लेंगे और पिछला भी पढ़ते जा रहे हैं। और एक चीज़ और, आप, अ, इसके लिए सबसे अच्छा है हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें, Online Exam Preparation का आपको मिल जाएगी इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली आपको दिवस, उसकी theam और उसका इम्पोर्टेंस सारा कुछ आपको डेली पोस्ट मिलती है। जौन सा दिवस जो भी इम्पोर्टेंट होता है वो आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर आप डेली अपडेट रहते हैं तो आप ये एक टॉपिक है जो कंप्लीट आपका हो ही जाता है, और भी आपको इंपॉर्टेंट पोस्ट देखने को मिलती रहती है, तो इसको ज़रूर ज्वाइन कर लें। बाकी ये सीरीज़ तो चली रही है, इसकी प्लेलिस्ट बन गई है, तो उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी, उनतीस जनवरी 2023 को हमने मनाया विश्व कुष्ठ रोग दिवस, और ये सेवनटीन्थ नंबर का सत्तरवां मनाया था हमने। इसका विषय था एक्ट नाउ एंड लेप्रोसी, कुष्ठ रोग, ठीक है। इसके लिए हम दिवस मनाते हैं। सत्तरवां दिवस हमने इस साल मनाया 2023 में, 29 जनवरी को मनाया। विषय होता है इसका 2023 के लिए एक्ट नाउ एंड लेप्रोसी। कुष्ठ रोग को लेप्रोसी रोग कहा जाता है, लेप्रोसी कहा जाता है अंग्रेजी में, इसलिए इसकी theam भी ऐसी ही है कि इसके लिए अब हमें काम करना है, ठीक है। तो इसकी जागरूकता के लिए, ताकि, अ, लोगों को बताया जा सके। और कई बार क्या होता है, ये रोग ऐसा है कि लोग देखकर ही जो रोगी होते हैं उससे दूर हो जाते हैं और उनकी सेवा भी नहीं करते, उनका इलाज भी प्रॉपर उनको नहीं मिल पाता। तो ऐसा ना हो, जो रोगी हैं उनको इलाज मिल पाए, सावधानी के साथ, अ, जो लोग हैं वो भी उनकी सेवा कर पाएँ। तो उसके प्रति जागरूक करना कि ये रोग ऐसे नहीं फैलता, संक्रामक नहीं होता।
तो सारी चीज़ों के बारे में बताने के लिए ये दिवस मनाते हैं ताकि इसके प्रति जो लोगों की एक भावना है उसको भी कम किया जा सके। लोगों को मतलब एक लोग दूर भागते हैं लोगों से, जो रोगी होते हैं उससे, तो वो चीज़ें भी कम हो सके। दूसरा, इसकी रोकथाम के लिए भी प्रयास किए जा सके। तो दोनों ही इसके उद्देश्य होते हैं। अगला दिया गया है शहीद दिवस, तीस जनवरी को मनाया जाता है। ये कई सारे बार मनाया मनाते हैं इसको, तेईस मार्च को भी मनाते हैं और तेईस जनवरी को भी, तीस जनवरी को भी मनाते हैं और भी दिवस मनाते हैं। ये हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि साल भर में सात बार इस दिवस को मनाया जाता है। शहीद दिवस को कब कब मनाते हैं ये हमने डेट पढ़ ली थी, ठीक है। तो यहाँ पर अभी ये तीस जनवरी का दिया गया है, ये मनाते हैं महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि के रूप में। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछते हैं वो तेईस मार्च वाला भी पूछते हैं। तेईस मार्च को भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को फांसी हुई थी, तो इसी की याद में मनाया जाता है। ये हमारे क्रांतिकारी थे, शहीद थे, इसलिए इस दिवस को तेईस मार्च को शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं और तीस जनवरी को भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है भारत में, ठीक है। अगला दिया गया है तीस जनवरी, इस दिन मनाते हैं विश्व उपोषित विश्व विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस। तो ये दिवस भी तीस जनवरी को मनाया जाता है। इसके बाद इकतीस जनवरी को थर्टी वन नंबर का राष्ट्रीय महिला आयोग स्थापना दिवस मनाया। तो ये आयोग का स्थापना दिवस है, इकतीस जनवरी को मनाया। और अगर आप देखें तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को होता है, तो वो वाला भी याद रखना है, एग्जाम में ये वाला बहुत पूछा जाता है, आठ मार्च वाला। इकतीस जनवरी को मनाया हमने राष्ट्रीय महिला आयोग, हमारा जो आयोग है नेशनल वुमेन वाला जो आयोग है उसकी स्थापना का दिवस इकतीस जनवरी को। विषय क्या था? सशक्त नारी सशक्त भारत, ये इसका विषय हो जाएगा। इसके बाद अगला दिवस है विश्व अंतर्धार्मिक सद्भाव सप्ताह। ये पूरा सप्ताह मनाया एक से सात फरवरी तक 2023 में, विश्व अंतर्धार्मिक सद्भाव सप्ताह। इसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है दो फरवरी, विश्व आर्द्र भूमि दिवस, वर्ल्ड वेटलैंड डे। ये दिवस बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। इसकी थीम है it's a time for wetlands restoration. Wetlands जो हमारी आर्द्र भूमियाँ हैं उनको रिस्टोर करना, ठीक है, उनके संरक्षण के लिए काम करना, ये दिवस यही बताता है। ये किससे प्रेरित है? तो 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसर वाले शहर में, रामसर जो जगह है वहाँ पर वेटलैंड यानी आर्द्र भूमियों का एक कन्वेंशन हुआ था, ठीक है। तो इसमें ही वेटलैंड कन्वेंशन को अपनाया गया था, इसलिए विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी को मनाते हैं इस दिन की यादगार के रूप में। सबसे पहली बार उन्नीस सौ संतानवे में, 1997 में 2 फरवरी के दिन मनाया था, तब से अब तक मना रहे हैं, ठीक है। 2023 में इसको हमने मनाया फिर से, हर साल मनाते हैं। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। 4 फरवरी को मनाते हैं सर्वोच्च न्यायालय का स्थापना दिवस, हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है उसका स्थापना दिवस मनाते हैं।
और यह पहली बार है जब यह दिवस सर्वोच्च न्यायालय की सेवेंटी थर्ड नंबर की वर्षगांठ पर मनाया गया। इस कार्यक्रम में सिंगापुर के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस सुंदरेश मेनन को मुख्य अतिथि के तौर पर आमंत्रित किया गया था। ठीक है, तो ये तिहत्तरवीं वर्षगांठ थी। इसके बाद है विश्व दलहन दिवस 10 फरवरी को मनाते हैं। थीम क्या थी? सतत भविष्य के लिए दालें। सतत यानी सस्टेनेबल फ्यूचर के लिए दालें इंपॉर्टेंट होती हैं। दालों से हमें प्रोटीन मिलता है, ये पोषण के लिए अच्छी होती हैं। हमें अच्छा खाना अगर खाते हैं तो दालें उसमें ज़रूरी होती हैं। तो दालों के लिए ये दिवस मनाते हैं विश्व दलहन दिवस 10 फरवरी, सतत भविष्य के लिए दालें। पहली बार ये दिवस 2019 में मनाया। इसके बाद अगला दिवस है 10 फरवरी को ही मनाते हैं राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस। भारत सरकार ने 10 फरवरी 2016 को देश के सभी राज्यों में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस को मनाने के लिए निर्णय लिया। तो हर साल 2016 से 10 फरवरी को ये दिवस मना रहे हैं, राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस। कृमि मतलब जो कृमि कीट आदि होते हैं उनको, उनसे मुक्ति के लिए दिवस मनाते हैं। इसके बाद है दस ग्यारह फरवरी, ग्यारह फरवरी को यूनानी दिवस मनाया जाता है। ये वर्ल्ड यूनानी डे है। इसके बाद 12 फरवरी को हमने मनाया महर्षि दयानंद सरस्वती जी की जयंती। बीस दो सौ भी ये जयंती थी, इसलिए याद रखें। ये जो आंकड़े होते हैं ना, सौवा, दो सौवा, पचहत्तरवा, तो ये पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो दो सौ भी जयंती मनाई हमने 12 फरवरी को। नरेंद्र मोदी जी ने दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में महर्षि दयानंद सरस्वती की दो सौवीं जयंती के उपलक्ष्य पर साल भर चलने वाले समारोह का उद्घाटन किया। इन्होंने स्मरणोत्सव के लिए लोगो भी जारी किया। लोगो एक चिन्ह होता है जो कि किसी की ब्रांड को दर्शाता है, तो ये भी जारी किया। इसके बाद है राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस 12 फरवरी को मनाते हैं। थीम क्या थी? उत्पादकता, हरित विकास और स्थिरता, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता का जश्न। तो अभी भारत में कई सारे कार्यक्रम जी ट्वेंटी से रिलेटेड हो रहे हैं, कई सारी बैठकें भी हो रही हैं। अभी भारत को वर्ष 2023 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिली है, तो भारत में बहुत सारे कार्यक्रम इसी से संबंधित चल रहे हैं। इसके बाद 13 फरवरी बहुत इंपॉर्टेंट डे है, एग्जाम में ये पूछा जाता है। 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस, वर्ल्ड रेडियो डे मनाते हैं। 13 फरवरी को ही मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय एपिलेप्सी डे, 13 फरवरी 2023 को मनाया। 13 फरवरी को ही राष्ट्रीय महिला दिवस मनाते हैं। ये राष्ट्रीय है, नेशनल वुमेन डे है, नेशनल वुमेन डे, और वो इंटरनेशनल है जो हम 8 मार्च को मनाते हैं, वो इंटरनेशनल है। तो दोनों याद रखना है। राष्ट्रीय कब मना रहे हैं? 13 फरवरी को। यह दिवस क्यों मनाते हैं? एक नर्स थी नाइटिंगल ऑफ इंडिया के नाम से जिनको जानते हैं, यानी कि Sarojini Naidu. Nightingale of India, India की नाइटिंगल, नाइटिंगल तो एक थी नर्स थी जो इंडिया की नहीं थी, लेकिन इनकी उपाधि दी गई है सरोजनी नायडू को। तो इनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। पहली बार ये दिवस 2014 में मनाया और यह उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल भी थी। ये फैक्ट एग्जाम में पूछ चुके हैं कि उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल कौन थी, तो सरोजनी नायडू है। इन्हीं की याद में 13 फरवरी को मनाते हैं। इनका जो है 13 फरवरी को इनका जन्म दिवस होता है, हैप्पी वाला बर्थडे होता है। तो चौदह, दो हज़ार चौदह से हमने शुरू किया मनाना और अभी मना रहे हैं। इसके बाद अगला दिवस देखते हैं, अगला दिवस है वित्तीय साक्षरता दिवस। वित्तीय साक्षरता दिवस तेरह से सप्ताह है ये पूरा वीक मनाते हैं वित्तीय साक्षरता तेरह से सत्रह फरवरी तक। थीम थी सही वित्तीय बर्ताव करें आपका बचाव। तो आपको वित्त की जानकारी होनी चाहिए, आपके वित्त से संबंधित आपको सारी इन्फॉर्मेशन हो, सारी जागरूकता आप रखें, इसके लिए पूरा वीक मनाया जाता है वित्तीय साक्षरता, ताकि आप वित्तीय रूप से साक्षर हो सके। इसके लिए अलग अलग कार्यक्रम चलाए जाते हैं सरकार के द्वारा अलग अलग तरीके से। आजकल डिजिटल तरीके से भी ये काम किया जा रहा है काफ़ी। तो ये दिवस हम मनाया तेरह से सत्रह फरवरी सप्ताह पूरा मनाया। इसके बाद पंद्रह फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस मनाया। एक हम मनाते हैं कैंसर दिवस चार फरवरी को, ये पंद्रह फरवरी को मना रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस। पहला वैश्विक पर्यटन लचीलापन दिवस सत्रह फरवरी को मनाया, चूँकि पहला इसलिए इंपॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने सत्रह फरवरी 2023 को वैश्विक पर्यटन लचीलापन दिवस घोषित करने का जमैका द्वारा दिया गया यह प्रस्ताव अपनाया था। जमैका ने प्रस्ताव दिया और विश्व ने अपना लिया, यानी संयुक्त राष्ट्र ने अपना लिया। तो मना रहे हैं ये दिवस सत्रह फरवरी को। इसके बाद उन्नीस फरवरी को मृदा दिवस मनाते हैं, मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस आठवां मनाया हमने ये, 2015 से इसकी शुरुआत की थी। मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना 19 फरवरी 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा सूरतगढ़ राजस्थान से शुरू की गई थी। तो 19 फरवरी को ये दिवस हम मनाते हैं इसी की याद में, मृदा स्वास्थ्य स्वास्थ्य कार्ड दिवस। क्लियर है। इसके बाद 20 फरवरी ये एग्जाम में पूछ सकते हैं विश्व सामाजिक न्याय दिवस 20 फरवरी को। 21 फरवरी ये पूछ चुके हैं एग्जाम में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 21 फरवरी को मनाते हैं। केंद्रीय उत्पादकता शुल्क दिवस ये 24 फरवरी को मनाते हैं। 24 फरवरी 1944 को केंद्रीय उत्पादकता शुल्क और नमक अधिनियम की याद में यह मनाया जाता है। यह जो है ये अधिनियम नमक और सेंट्रल ड्यूटी जो होती है उससे संबंधित कानून में बदलाव करने के लिए पारित किया गया था, इसलिए इसी की याद में 24 फरवरी को ये दिवस मनाते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पर हमने फरवरी महीने के और कुछ जनवरी महीने के महत्वपूर्ण दिवस देखे, थीम देखी, उनका इंपॉर्टेंस देखा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। इसके अलावा Online Exam Preparation की टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, तो वहाँ से जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आप study for civil services की किसी भी पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिए गए हैं, उन पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। अभी हमारा यूपीएससी के लिए एक बैच स्टार्ट हो रहा है 2024 uppsc 2024 की कंप्लीट तैयारी, प्री प्लस मेंस की, सारा कुछ इसी में, answer writing, test series, paid quiz, सारा कुछ बिल्कुल शुरू से लेकर अच्छे से जीरो से लेकर हाई लेवल तक की प्रिपरेशन आप यहाँ पर कर सकते हैं। सब कुछ आपको यहीं पर मिलेगा with personal guidance, with practice set, सब कुछ। तो अगर ज्वाइन करना है तो ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कीजिए। Thank you for watching this video. जुड़े रहें चैनल के साथ, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.